राज ने अपने फोन की टॉर्च की रोशनी में उस रहस्यमई चित्रलिपी को पढ़ने की कोशिश की जो फर्श पर लिखी थी उसके हाथ काप रहे थे और उसकी सांसे तेज हो गई थी चित्रलिपी में लिखा था जो भी इसे पढ़ेगा वो इस ट्रेन से नहीं बचपाएगा राज को लगा जैसे उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई हो उसने तुरंट अपने फोन को बंद कर दिया और अंधेरे में चिपने की कोशिश की उसे लगा कि शायद वो जो भी अद्रिश शक्ती है उसे देख नहीं पाएगी लेकिन उसकी यह उम्मीद जल्द ही तूट गई जब उसने अपने पीछे कुछ फुस फुस आते हुए सुना वो आवाज उसके कानों में गूंज रही थी तुम बच नहीं सकते तुम बच नहीं सकते राज ने अपनी सारी हिम्मत जुटाई और उस आवाज की दिशा में दोड़ पड़ा उसे पता था कि अगर वो इस डिब्बे से बाहर निकल जाए तो शायद उसकी जान बच सकती है उसने दर्वाजे की ओर दोड़ते हुए अपने फोन की टॉर्च फिर से चालू की और देखा कि दर्वाजा खुला हुआ था वो बिना पल्टे बाहर की ओर भागा जैसे ही वो अगले डिब्बे में पहुँचा उसने देखा कि वहाँ सब कुछ सामान्य था यातरी अपने अपने काम में व्यस्त थे और किसी को भी उस डिब्बे में हुई अजीब घटनाओं का पता नहीं था राज ने राहत की सांस ली और अपने सीट पर वापस जाकर बैट गया लेकिन उसका मन अभी भी अशान था उसे लगा कि वो जो भी अनुभव किया था वो एक सामान्य घटना नहीं थी उसने ठान लिया कि वो इस रहसे की तह तर जाएगा और पता लगाएगा कि आखर उस डिब्बे में हुआ क्या था राज ने अपने दोस्तों से उस रात की घटनाओं के बारे में बात की और उन्होंने उसे एक पुरानी कीवदंती के बारे में बताया कहानी के अनुसार एक यात्री जो उसी रूट पर यात्रा कर रहा था उसकी अचानक मृत्यू हो गई थी और उसकी आत्मा उसी डिब्बे में भटक रही थी राज ने फैसला किया कि वो इस रहसे की जड़ तक जाएगा उसने अपने जापानी दोस्तों की मदद से उस यात्री के बारे में और जांकारी इकठा की उन्होंने पता लगाया कि वो यात्री एक महत्वपून जापानी व्यापारी था जिसकी मृत्यू एक दुर घटना में हुई थी राज और उसके दोस्तों ने उस व्यापारी के परिवार से मिलने का फैसला किया और उन्हें उस डिबबे में हुई घटनाओं के बारे में बताया व्यापारी के परिवार ने राज को बताया कि वो व्यापारी अपने जीवन में बहुत दुखी था और उसकी आत्मा को शांती नहीं मिली थी राज और उसके दोस्तों ने उस आत्मा को शांती देने के लिए एक छोटी सी पूजा की पूजा के बाद उस डिब्वे में फिर कभी कोई अजीब घटना नहीं हुई राज ने उस अनुभव से सीखा कि कभी-कभी जीवन में अजीब और अस्पश्टी कृत घटनाएं होती हैं लेकिन उनका भी एक कारण होता है उसने ये भी सीखा कि किसी की आत्मा को शांती देना कितना महत्वपूर्ण है उसकी यह यात्रा उसके लिए एक अविस्मरणी अनुभव बन गई और उसने जापानी संस्कृती और परंप्राओं को और भी गहराई से समझा